Rohit Sharma, Virat Kohli, क्या इन पे थोड़ा सा दबाव है कि भाई रन्स बनाइए, क्योंकि पिछली टेस्ट श्रृंखला इनके स्टैंडर्ड से तो बहुत ही साधारण गई है और अगली टेस्ट श्रृंखला इज बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी, तो आप चाहते हैं कि रन्स बना के मतलब आगे की तरफ जाएं। दबाव है या नहीं है उसकी चर्चा कर लेंगे। क्या Kuldeep या अक्षर में से किसी एक को खिलाना चाहिए इन बेंगलुरु? तीन मैचेस की श्रृंखला है, पहला बेंगलुरु, फिर जाएंगे पुणे, पुणे के बाद आएंगे मुंबई, तो तीन मैचेस में क्या करना चाहिए? Is actually New Zealand really a threat? यार नाम बड़े हैं, दर्शन छोटे हैं। हमें डब्ल्यूटीसी के चैंपियन ये रहे हैं, एक बार हमें ही हराया था इन्होंने, लेकिन is that really a good team? क्योंकि केन विलियमसन भी तो पहले मैच के लिए उपलब्ध नहीं है। Might actually end up missing the second game as well. इस टेस्ट श्रृंखला के लिए कुछ परफॉर्मेंस के क्राइटेरिया रखे हैं कि भाई कैसे हम जज करें कि किस प्लेयर के लिए कितने रन, किस प्लेयर के लिए कितने विकेट्स वुड एक्चुअली से ओ वाओ क्या सीरीज रही है, किसी की नहीं रही है तो वो बात भी कर लेंगे। And last but not the least, by the way, Pat Cummins साहब ने कहा कि मुझे तो पता नहीं, I might come to the IPL, I might not come to the IPL. Rules थोड़े से बदल गए हैं। इंटरेस्टिंग। हैशटैग AakashVani में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत। कैसे हो आप लोग? I really hope कि अच्छे होंगे। खैर हमारा दिन भी अच्छा रहा, सेलिब्रेटेड द बर्थडे और अच्छा रहता है। हालांकि थोड़ा क्वाइटर बर्थडे था this time. Mother in law is in very good, तो उनकी तबीयत जो है वो उतनी अच्छी नहीं है, इस वजह से that's always playing on our minds. पर मे गॉड ब्लेस हर। इस श्रृंखला की बात करते हैं जो बेंगलुरु में शुरू होगी, तो सबसे बड़ा टॉपिक यही है कि Rohit Sharma और Virat Kohli रन्स बनाना इनके लिए, क्योंकि पिछली श्रृंखला जिस तरीके से रही उतनी अच्छी तो नहीं रही है, इसमें डाउट नहीं है। हालांकि आखिरी पारी में अगर हम देखें तो Virat Kohli ने रन्स बनाए थे, मतलब when we talk about Kanpur का टेस्ट मैच, लेकिन वो फ्लो नजर नहीं आया था, मतलब वो डोमिनेंस नजर नहीं आया था। वो कहते हैं ना वो जो सिल्कन टच होता है, जो रिदम होता है, वो नजर नहीं आया जो उनसे आप उम्मीद लगा के चलते हो कि यार Virat Kohli खेलेगा तो ऐसा खेलेगा ही। बहुत सारी Cricket खेल नहीं रहे हैं। अमूमन क्या होता है कि आप खेलते आते हो, बीच में T20 भी खेलते हो, तो वो रिदम जो है बना रहता है। अब T20 आपने छोड़ दी है, श्रीलंका में आप खेले थे वो सिर्फ ओडीआई Cricket, वो अगस्त फर्स्ट वीक की बात थी, उसके बाद नथिंग इन अगस्त, फिर पूरा सितंबर, अब अक्टूबर, और बहुत रन्स नहीं बने हैं। तो इसमें कई बार होता है कि you are out of rhythm, game time नहीं है, और अब गेम टाइम चाहिए अगर आपको तो इससे अच्छी जगह भी नहीं हो सकती। बेंगलुरु अच्छी पिच अमूमन हम बनाते हैं और अच्छी पिच की ही उम्मीद रहेगी, और बेंगलुरु की पिच को कोहली से बेहतर कौन जानता है। तो उम्मीद यही है कि भैया कोहली साहब रन बनाएंगे, क्योंकि we all want him to score runs. दबाव नहीं है, I am not saying कोई दबाव वबाव है, कुछ नहीं है, पर खुद पे जो प्रेशर आप डालते हैं वो तो है कि मैं खेल रहा हूं तो रन्स बनाने हैं, और उनके अपने स्टैंडर्ड्स खुद ही काफी हाई हैं। And the same goes for Rohit Sharma. पिछली श्रृंखला अच्छी नहीं रही थी and for some strange reason Bangladesh के अगेंस्ट रिकॉर्ड ही अच्छा नहीं है, पर यहाँ पे चीजें बदलने के पूरे पूरे आसार हैं। New Zealand के खिलाफ अच्छा खेल चुके हैं पहले, अच्छे खेलने की उम्मीद रहेगी। बस एक बात रहेगी, बहुत वो जैसे बड़े बड़े शॉट बार बार मारना, वो पिछले मैच के लिए सही था कानपुर में, वो बात बेंगलुरु में चाहिए नहीं होगी।
और मारेंगे भी नहीं। Let's be honest, जो Test Cricket में खेल रहे हैं Rohit Sharma, उनके खेलने का अंदाज बहुत अलग रहा है। गेंदों को छोड़ते रहते हैं बाहर की, बाकी गेंदों को खेलते हैं, अपने आप को समय देते हैं। I am expecting more of the same. Runs उनके बल्ले से भी आपको चाहिए, then you start feeling a little better. क्योंकि यशस्वी जायसवाल हों, शुभमन गिल हों, बाद में ऋषभ पंत और इवन के राहुल की जो आखिरी पारी थी वो भी बहुत बढ़िया थी। तो सबके बल्ले से रन निकल गए हैं अच्छे से। अभी कोहली और Rohit, they need to fire, ये मेरी एक विश है। दूसरा जो है कि किसी एक स्पिनर को एक्स्ट्रा खिलाना चाहेंगे। जिस तरीके से हमने पिछली बार पिचेस बनाई, हम चाहे हम बात करें पहला मैच जो हुआ चेन्नई में, दूसरा मैच हुआ कानपुर में, हमने थोड़ी सी पेस फ्रेंडली पिचेस बनाने की कोशिश की थी। तीन तीन फास्ट बॉलर के साथ उतरे थे। वो रणनीति थी कि चलिए आगे की तरफ देख रहे हैं, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में देखेंगे, फिर बांग्लादेश के सामने पेस आप वैसे भी खिला सकते हैं, पर not against New Zealand यार। मैं तो कहूँगा कि अब चले जाते हैं वापस अपने पुराने ट्राइड एंड टेस्टेड फॉर्मूला पे, खिलाते हैं स्पिन, और अक्षर और Kuldeep में से टॉसअप होगा। मैं कहता हूँ Kuldeep Yadav, क्योंकि Kuldeep Yadav is a wicket taker, Kuldeep Yadav is a left arm wrist spinner, वो ऐसा गेंदबाज है जो तंग करेगा। और अब जब केन विलियमसन भी नहीं है for the first game at least, Mark Chapman is there team में, मतलब डेवन कॉनवे भी, रचिन रविंद्रा भी, फिर आप डैरिल मिचेल भी, तो Tom Latham he plays spin well, बहुत स्वीप अच्छे लगाते हैं, पर अभी भी स्पिन के खिलाफ आप इनको भग पकड़ने का, जकड़ने का प्रयास करते हैं। तो I would feel कि एक स्पिनर खिला लो एक्स्ट्रा यार, मतलब हो गया। अभी जो वो जो था तीन फास्ट बॉलर वाला भारत में ना उतना नहीं है experiment, it's not a great idea, it's is what I feel. Bumrah, Siraj, Akashdeep अच्छा है, पर I think now it's time कि आप Kuldeep Yadav को टीम में लेकर आएं और Kuldeep Yadav फटाफट विकेट्स चटकाएं। That's what I am hoping for. New Zealand actually में अच्छी टीम है now, that's a very big question कि भाई डब्ल्यूटीसी चैंपियन बने तो ऑब्वियसली अच्छी टीम ही होगी, पर नहीं है इतनी अच्छी टीम। अगर आप इनके एशिया के हालात देखो तो लगेंगे बेहाल हैं यार। भारत के खिलाफ कब जीते हैं और कितना जीते हैं। जब श्रृंखला हुई थी तो पहला मैच जरूर उन्होंने ड्रॉ कर लिया था, दूसरे मैच में अजाज पटेल ने दस विकेट भी चटकाए थे एक ही पारी में। पर they are not a team जो आपको बहुत ज्यादा तंग करती है गेंदबाजी में। Obviously they punch above their weight, they find ways. अब वो टिम साउदी हो या फिर रोरके, ये जो हैं ये उनसे उम्मीद की जा सकती है कि भाई ये तंग करें, ये उस तरीके के गेंदबाज रहे हैं, you can expect. पर फास्ट बॉलर है, अब फास्ट बॉलर से आप कितनी उम्मीद लगा लोगे। स्पिन के अंदर इनके पास हैं अजाज पटेल हैं, रचिन रविंद्र थोड़ी गेंदबाजी करते हैं, मतलब डिफेंसिव स्पिन बॉलिंग तो होगी, डिसिप्लिन के साथ होगी। ये टीम जो है वो प्लान के साथ आती है, प्रोसेसेस से बहुत जुड़ी रहती है। तो जब आप इनको गेंदबाजी करते हुए देखते हैं तो आप इनका ना एक बड़ा एग्जैक्ट प्लान जो है वो सामने नजर आता है। They rarely deviate. अगर प्लान है कि ऑफ स्टंप के बाहर डालनी है तो फिर लगातार ऑफ स्टंप के बाहर डालने का प्लान है तो है। अगर हमने थोड़ी सी रिवर्स अगर बन जाती है, हो रही है, तो लेग साइड पैक करके करेंगे। आपने सोच लिया तो करना वही है। इस टीम की जो खासियत है गेंदबाजी में अनुशासन और एक प्लान या प्रोसेस या उसके साथ absolute commitment, that's what they try to do, और उतना ही करेंगे। batting में अगर इन्होंने अच्छा किया, क्योंकि ये तीन सेंटर्स इनको batting में सूट करेंगे, बेंगलुरु, मुंबई, पुणे, ये सब वो सेंटर्स है जिसमें बॉल बैट पे अच्छे से आती है, batting करने के लिए आसान पिचेस होती हैं अमूमन। अगर कुछ है तो उतनी शायद ज़्यादा टर्न ना हो, अनलेस वो पुणे वाला मैच जिसमें रैंक टर्नर बनाई गई थी। These are good batting surfaces, ये वैसे वाले सरफेस सरफेस नहीं है जो स्पिन रेडी होते हैं। तो यहाँ पे आप उनकी batting से थोड़ी सी बेहतर लड़ाई की उम्मीद कर सकते हैं, पर I think team India को जीतना चाहिए यार। तो मुझे तो पर्सनली ये New Zealand जो है नाम बड़े दर्शन छोटे लगते हैं जब ये आते हैं एशिया में, इनका प्रदर्शन अच्छा नहीं है। Let's be very very honest about it.
Call spade a spade यार, why not. Last but not the least, before I go to Pat Cummins, इस श्रृंखला के लिए हमने सोचा तीन मैच की श्रृंखला है, let's start putting some parameters कि किस बल्लेबाज से आप कितने की उम्मीद कराते हैं, मतलब क्या परफॉर्मेंस होगी जिसको आप कहेंगे उत्कृष्ट है, अप्रतिम है। तो उसके लिए आप ये जरूर देखना चाहते हैं कि किसके लिए क्या है। तो तीन मैचेस की श्रृंखला, अगर आप 300 350 रन के बीच में कहीं रहते हैं, एक्चुअली 350 प्लस तो बिल्कुल ही अप्रतिम होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि चार से पाँच समटाइम्स सिक्स इनिंग्स आपको मिल जाती हैं। एज अ बैटर की बात कर रहा हूँ, तो जो दोनों ओपनर्स हैं आप उनसे वही उम्मीद लगाएंगे कि साढ़े तीन सौ चार सौ run, if you are in that bracket you are outstanding. Average अगर आपका रहता भी है तीन मैच की श्रृंखला में आप 200 से 250 तो आप मिनिमम मान के चलते ही हो कि पांच अगर आपकी इनिंग्स आती हैं तो 200 250 के बीच में कहीं ना कहीं, क्योंकि you are assuming कि एक बड़ी पारी आएगी, एक 50-60 रन की पारी आएगी और उतने बन जाते हैं, तो वो 200 250 रन उतने आप दोनों ओपनर से, इनफैक्ट नंबर तीन पे शुभमन गिल से, Virat Kohli से, सबके लिए एक्चुअली सेम पैरामीटर है कि आप अगर तो बहुत अच्छी श्रृंखला है तो 350 प्लस, वरना 300 टू 350 भी मैं कहूँगा कि अच्छी श्रृंखला में ही मानी जाएगी। वंस इन अ वाइल होता है कि आप तीन मैच की श्रृंखला में साढ़े चार सौ पाँच सौ रन बना दें, बहुत रेयर होता है, पर उतने रन की आप उम्मीद ऋषभ पंत से, के एल राहुल से, के एल राहुल से आपको शायद थोड़ी सी उम्मीदें कम रहें कि इनके लिए अच्छी सीरीज जो है वो ढाई सौ रन की भी हो सकती है, क्योंकि बैटिंग बहुत नीचे करते हैं। जब इतनी नीचे बैटिंग करते हैं तो डिक्लेरेशन की बारी आती है, कई बार टेल के साथ खेलोगे, कई बार एक बार हो सकता है सेकंड इनिंग बैटिंग ही ना आए, मतलब all those things do happen. उनके लिए शायद थोड़े से कम run, but till Rishabh Pant the top five, मैं कहूँगा कि ये जो क्राइटेरिया है सबके लिए ऑलमोस्ट सिमिलर है। फिर आते हैं हमारे दो ऑलराउंडर्स, इनसे क्या उम्मीद लगा के रखी जाती है, पंद्रह विकेट और डेढ़ सौ रन, पंद्रह विकेट डेढ़ सौ रन, अगर डेढ़ सौ से एक्चुअली अगर ये तो ज़्यादा बना देते हैं, दो सौ ढाई सौ बना देते हैं, पर पंद्रह विकेट डेढ़ सौ रन में आप कहेंगे कि they have had a good series. उसके ऊपर चले गए अगर तो वे तालियां हैं भैया। और गेंदबाजों, क्योंकि फास्ट बॉलर्स की अगर हम बात करें स्पिन के लिए, तो आप उम्मीद लगा के चलेंगे कि Kuldeep से भी आप उम्मीद करेंगे कि भैया बारह तेरह चौदह विकेट तो जरूर हो, क्योंकि he is the third spinner. ये कई बार होता है कि बॉलिंग कम मिलती है, पर जो फास्ट बॉलर्स हैं उनसे आप तीन मैच की बुमराह से आप उम्मीद लगाते हैं, अगर तीनों खेलते हैं तेरह चौदह विकेट के करीब, चौदह विकेट अगर वो लेते हैं तो that's Fairly good. Siraj से आप दस ग्यारह विकेट अगर मिल जाए तो आप तीन मैच की सीरीज में आप खुश हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि बॉलिंग उतनी नहीं मिलती है। तो हमने सोचा कि ये कि ऐसे क्राइटेरिया बनाते हैं और इसको ना हर match to match day by day हम थोड़ा सा उसमें से माइनस करते चलेंगे। भैया साढ़े तीन सौ हमने बनाया था कि साढ़े तीन सौ माने वेरी गुड सीरीज, अब साढ़े तीन में से पाँच पचास बना दिए हैं, अब तीन सौ रन और बचे हैं। तो हमने कहा था पंद्रह सोलह विकेट जो है बहुत अच्छी हैं, चलो इनमें से अब तीन ले लें, अभी बारह और ले लेंगे तो इसका मतलब सीरीज अच्छी हो जाएगी। There are sixty wickets to be taken is what I am thinking. इस तरीके के पैरामीटर्स हमने बनाने की कोशिश किया। बनाया जाए नहीं बनाया जाए आप बताना, क्योंकि हमने तो बना दिए हैं, हम कुछ नई शुरुआत करने की कोशिश कर रहे हैं। Last but not the least before I sign off, Pat Cummins की एक बात है, उन्होंने कहा कि भाई मुझे तो पता नहीं, I don't know कि मैं आऊँगा IPL में नहीं आऊँगा, क्योंकि बाकी चीज़ें होती हैं, it's non stop treadmill, it is difficult, priorities are different, वो टेंट पोल जो है वो एशेज हैं, वर्ल्ड कप है, उसके बीच में कहीं IPL फिट हो जाए तो ठीक है, रूल्स भी नए आ गए, उन्होंने ऐसा कहा। हालांकि उन्होंने ये भी ऐड किया कि देखिए मैंने तो कभी मिस नहीं किया, I have always played this sport, जब मैंने अपना नाम ऑक्शन में डाला है तो मैं तो वापस नहीं गया हूँ, लेकिन मिचेल स्टार्क तो गए हैं, I mean और भी खिलाड़ी गए हैं, तो अब हो सकता है कि It is a very big criterion कि भैया आप क्या करना चाहते हो। और मुझे ऐसा लग रहा है, ऐसी अंदर से फीलिंग आ रही है हल्की हल्की सी कि सनराइज हैदराबाद इनको रिटेन ही नहीं करेगी। He is going to be released और हो सकता है कि वो अपना नाम भी ना डाले ऑक्शन में। That is also possibility. Now it is it is a real possibility कि छः महीने के बाद आप आना चाहते हैं, नहीं आना चाहते, क्योंकि एक फ्रेंचाइज को अपने फाइनल तक तो पहुंचाया है, पर you may not want to actually be retain, you may want to go. और टीम मुझे लग रहा है कि ये रिटेन नहीं करेगी, इनको अट्ठारह करोड़ नहीं देंगे ये, ऐसी मुझे फीलिंग आ रही है। आपको कैसी फीलिंग आ रही है बताइए ज़रूर। हालांकि कप्तानी अच्छी की थी, बॉलिंग अच्छी की थी, सब कुछ बढ़िया किया था, फिर क्यों नहीं करेगी रिटेन? पर मुझे लग रहा है नहीं करेगी retain. That's what I feel. आपको क्या लगता है? Do let me know in the comment section. आज के लिए अभी के लिए मेरे पास इतना ही है। कल फिर मिलेंगे। कल तो एक्चुअली जियो सिनेमा पे मिलेंगे, सुबह सुबह जाएंगे if everything goes right, I will be there. तो फिर like, share, subscribe, comment, notification घंटी। Thank you very much for watching and do let me know कि भैया ये जो क्राइटेरिया हमने बनाए हैं, good, average and excellent series, poor series, ये जो तीन चार हमने क्राइटेरिया बनाए हैं, बताइए ज़रा आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। Let us know.